नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SANODIYA 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं महत्वपूर्ण संगठन एवं संस्थापक से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों, इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं और इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में आएगा तो आप 100% सॉल्व करके आओगे। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक है, आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो आत्मीय सभा की स्थापना किसने किया था? ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर होगा राजा राम मोहन राय ने दोस्तों आत्मीय सभा की स्थापना की थी। कब की थी? 1815 में की थी। कब की थी भाई साहब? 1815 में की थी। और कहाँ किया था? तो कलकत्ता में किया था। ठीक है, आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय ने 1815 में किया था और कहाँ पर किए थे? कलकत्ता में किए थे। ठीक है, देखिए दोस्तों, जो राजा राम मोहन राय है ना, इन्हें आधुनिक पुनर्जागरण का पिता भी कहा जाता है या पुनर्जागरण का पिता भी कहा जाता है। ठीक है, इन्होंने दोस्तों 1828 में, कब? 1828 में दोस्तों याद रखना, ब्रह्म सभा की स्थापना भी की थी। किसकी स्थापना की थी? ब्रह्म सभा की स्थापना 1828 में कौन करता है? यही राजा राम मोहन राय जी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो प्रार्थना समाज के संस्थापक दोस्तों आत्माराम पांडुरंग थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। कौन थे प्रार्थना समाज के संस्थापक? आत्माराम पांडुरंग थे। और कब किए थे? 1867। ये सन बहुत अच्छे से याद रखना, 1867 में प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग जी ने किया था। और कहाँ किए थे? बॉम्बे में किए थे। इस चीज को आपको याद रखना है, बॉम्बे यानी कि वर्तमान का मुंबई में किए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसने की थी? तो तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसने किया था? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा, देवेंद्र नाथ टैगोर जी ने दोस्तों तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किए थे। और कब किए थे? अठारह में किए थे। ठीक है, कब किए थे? अठारह में देवेंद्र नाथ टैगोर जी ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किए थे। Very very most important question है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो ब्रह्म समाज के संस्थापक मैंने स्टार्ट में ही बताया था दोस्तों, ब्रह्म सभा की स्थापना कौन करता है 1828 में? राजा राममोहन राय जी करते हैं। तो ब्रह्म समाज के संस्थापक भी कौन थे? राजा राममोहन राय जी थे। ठीक है, और कब होती है? 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना कौन करता है? राजा राममोहन राय जी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नवीन ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? अभी हमने क्या देखे थे? ब्रह्म समाज। अब क्वेश्चन आ गया नवीन ब्रह्म समाज। ठीक है, ये एमपीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन था और बहुत सारे लोगों ने उसमें आंसर लगा के आ गए थे राजा राममोहन राय। याद रखना, ब्रह्म समाज राजा राममोहन राय ने और नवीन ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नवीन ब्रह्म समाज के संस्थापक केशव चंद्र सेन थे। कब किए थे? अठारह 1869 में केशव चंद्र सेन ने नवीन ब्रह्म समाज की स्थापना किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः है, सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? तो सत्यशोधक समाज के संस्थापक थे ज्योतिबा फुले। कौन थे? Jyotiba Phule. Option number B इसका सही उत्तर होगा। कब किए थे इन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना? 1873 में किए थे। और कहाँ किए थे? पुणे में किए थे। और पुणे कहाँ पर आता है दोस्तों? महाराष्ट्र में आता है। ठीक है, सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने 1873 में पुणे महाराष्ट्र में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना करते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, और कब करते हैं? 1875 में करते हैं। ठीक है, सन सभी के आपको याद रखना है। ठीक है, 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना किए हैं। और ये वही स्वामी दयानंद सरस्वती है दोस्तों जिन्होंने नारा दिया था कि वेदों की ओर लौटो। क्या कहा था? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना करते हैं स्वामी विवेकानंद। और स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम क्या था? नरेंद्र था। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है, तो याद रखना दोस्तों, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करते हैं Subhash Chandra Bose. Option number C इसका सही उत्तर होगा। और कब करते हैं? उन्नीस सौ उनचालीस में करते हैं, 1939 में सुभाष चंद्र बोस ने ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों आज आपको मैं सॉल्व करा रहा हूं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना करते हैं, कौन करते हैं? मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, यानी कि उपरोक्त दोनों। ठीक है, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास दोनों ने मिलकर दोस्तों 1923, 1923 में क्या किए थे? स्वराज पार्टी की स्थापना किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? सर ए यू ह्यूम. ठीक है, सर ए यू ह्यूम ने दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किए थे। कब किए थे? अठारह सौ पचासी में किए थे। अच्छा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए यू ह्यूम ने किए थे, लेकिन याद रखना इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। कौन थे अध्यक्ष? व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। और स्थापना किसने किया था? सर ए यू ह्यूम ने किए थे। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन थे? तो अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन थे दोस्तों? सलीमुल्लाह खां और आगा खां। ठीक है, ये दोनों थे, उपरोक्त दोनों इसका सही उत्तर होगा। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक सलीमुल्लाह खां और आगा खां दोनों ने मिलकर किए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो गदर पार्टी के संस्थापक दोस्तों लाला हरदयाल थे। कौन थे? लाला हरदयाल थे। कब करते हैं? 1913, ठीक है, 1913, 1913 में लाला हरदयाल ने दोस्तों गदर पार्टी की स्थापना किए थे। अगर आपको धोखा से कभी लाला हरदयाल के साथ दोस्तों सोहन सिंह भकना का नाम दिखे तो याद रखना सोहन सिंह भकना भी लाला हरदयाल जी के साथ क्या थे? गदर पार्टी की संस्थापना में उपस्थित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? तो होम रूल लीग की जो स्थापना है दोस्तों या संस्थापक जो थे वो बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, और एनी बेसेंट दोनों थे। उपरोक्त दोनों इसका सही उत्तर होगा। याद रखना बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना कहाँ पर किया था? पुणे में किया था। कहाँ पर किया था? पुणे, महाराष्ट्र में। और एनी बेसेंट ने कहाँ किया था? मद्रास में किया था। मद्रास का वर्तमान नाम क्या भाई साहब? चेन्नई है, ठीक है। एनी बेसेंट ने मद्रास में और बाल गंगाधर तिलक ने पुणे ने। लेकिन अगर होम रूल लीग डायरेक्ट पूछ ले तो उपरोक्त दोनों आंसर होगा, और अगर दोनों में से एक कोई भी ऑप्शन दिखे तो एक आप सही आंसर लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? ठीक है, तो इसका सही उत्तर होगा गोपाल कृष्ण गोखले थे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। और कब किए थे? 1905 में। कब किए थे? 1905 में दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किया था। और कहाँ पर किए थे? तो पुणे महाराष्ट्र में ही किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया था? ठीक है, तो आज़ाद हिंद फौज का गठन सन 1942, कब? 1942 में कौन करते हैं? रास बिहारी बोस करते हैं। इस चीज़ को अच्छे से याद रखना, आज़ाद हिंद फौज का गठन 1942 में रास बिहारी बोस ने किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किसने किया था? अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किसने किया था? तो मोहम्मद अली और शौकत अली, इन दोनों ने मिलकर दोस्तों अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किया था। और कब किए थे? तो 1919 में किए थे। ठीक है, सभी सन आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना किसने की थी? तो मदन मोहन मालवीय ने। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। मदन मोहन मालवीय ने अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना किए थे। ठीक है, 1915 में किए थे। अगर आप सन याद भी नहीं रखोगे तो ये याद रखना कि अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। इन दोनों ने मिलकर किया था 1876 में। कब? 1876 में भारतीय राष्ट्रीय संघ यानी कि इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कौन करते हैं? सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नौजवान भारत सभा के संस्थापक कौन थे? तो 1926 में दोस्तों याद रखना, नौजवान भारत सभा की स्थापना करते हैं Bhagat Singh. Option number C इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल है, आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य महिला समाज की स्थापना करती हैं Pandit Ramabai. Option number B इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, विश्व भारतीय संगठन की स्थापना किसने की थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर विश्व भारतीय संगठन की स्थापना करते हैं। कौन करते हैं? रविंद्रनाथ टैगोर ने विश्व भारतीय संगठन की स्थापना की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो मदन मोहन मालवीय ने दोस्तों बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स संस्थान की स्थापना किसने की थी? ठीक है, तो महात्मा गांधी ने की थी। ठीक है, देखिए दोस्तों, अगर आप एक बार भी ये क्वेश्चनों को देख लेते हैं ना और एग्जाम में क्वेश्चन आपकी नज़रों के सामने आएंगे ना, तो ये फिनिक्स देख के आपको महात्मा गांधी जी का नाम कम से कम याद आ ही जाएगा। इसलिए कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा एमसीक्यू की प्रैक्टिस आपको करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? तो आपको पता है दोस्तों, जब भी हरिजन की बात आती है तो महात्मा गांधी का नाम सबसे पहले आता है। ठीक है, महात्मा गांधी ने भारत में दोस्तों हरिजन संघ की स्थापना किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना किसने की थी या संस्थापक कौन थे? ठीक है, तो स्वामी विवेकानंद दोस्तों न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। देखिए सन मैं आपको सभी बता सकता हूं, लेकिन आपको सन सभी के याद नहीं करना है, क्योंकि इतनी मेमोरी किसी की नहीं होती है जितनी स्वामी विवेकानंद जी की थी। ठीक है, कहते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी को एक बार में चीज़ याद हो जाती थी। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है उनके सन याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, युवा बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो युवा बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक थे हेनरी विवियन डेराजियो। कौन थे भाई साहब? हेनरी विवियन डेराजियो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना वी डी सावरकर करते हैं 1904 में। ठीक है, ये अभिनव जो है दोस्तों याद रखना, अभिनव चार अक्षर का शब्द है, इसलिए 1904 ये आप चार याद रख सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करते हैं गोपाल कृष्ण गोखले। तो दोस्तों ये हो गए मोस्ट इंपॉर्टेंट 29 प्रश्न। आपको दोस्तों आपने वीडियो पूरी ईमानदारी से देखा होगा तो कमेंट करके बताइए प्रार्थना समाज की स्थापना किसने किया था। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।